Hi friends, welcome back to Education India. तो यहाँ भी बात करेंगे किसान कर्ज माफी योजना के बारे में और इसको लेकर एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ है सभी किसानों के लिए, क्योंकि उनका जो है वो कर्जा माफ़ किया जाने वाला है और वह भी राहुल गांधी की तरफ से। राहुल गांधी की तरफ से एक बहुत ही बड़ा बयान देखने को मिला जिसमें ये सारी की सारी बातें सामने आई हैं निकल कर कि सारा का सारा जो किसान है, चाहे छोटा हो, चाहे केसीसी वाला हो, चाहे ईमानदार ही क्यों ना हो, उसका सारा का सारा जो ऋण है वो माफ़ कर दिया जाएगा। लेकिन इसके कुछ नियम कायदे यानी कि आपको निर्देश दिए गए हैं कि इसके अंतर्गत आपको यहाँ पर जो है वो कर्जा माफ़ किया जाएगा। वह सारा का सारा जो डिटेल है, प्रोग्रेस है, वह हम बताएँगे इस वीडियो में कि कैसे आप अपना कर्जा जो है वो माफ़ करवा सकते हैं बड़ी ही आसानी से, सीधे तरीके से, स्थायी रूप से आप कैसे माफ़ करवा सकते हैं कर्जा। तो ये सारा का सारा प्रोग्रेस हम बताएँगे, तो वीडियो को देखिएगा लास्ट तक एंड देखिएगा पूरा का पूरा। और उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर हैं नए तो चैनल को करना है सब्सक्राइब एंड दबाना है बेल आइकन को भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए किसान कर्ज माफी से रिलेटेड। तो देखिए किसान कर्ज माफी बड़ी अच्छी योजना जिसकी जो है तहत जो कोई भी किसान है वो फ़ायदा ले सकता है और ये योजना जो है वो कर्जा माफ़ करवाने काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों इसमें जो है वो राहुल गांधी जी बहुत ही यहाँ पे इस पर ज़्यादा ही फोकस करते नजर आ रहे हैं, क्योंकि देखिए बड़े तीन राज्यों में जीत मिली है, उत्तर भारत के कहे जाने वाले तीन बड़े राज्य, उत्तर पर यहाँ पर महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और यहाँ पर छत्तीसगढ़, राजस्थान, यहाँ पे तीन बड़े राज्यों में यहाँ पे जीत मिली। और इसके बाद क्या कर रहे हैं कि देखिए मोदी जी पर निशाना साध रहे हैं, यानी कि लोकसभा की कुर्सी पर निशाना है और वहाँ पर अपना गढ़ बनाने के लिए किसान कर्ज माफी योजना अपना रहे हैं। तो राहुल जी की यहाँ पे बड़े-बड़े वायदे निकल के आए हैं किसानों के लिए, काफ़ी अच्छे वायदे हैं जिसके तहत जो है किसान जो है उसका कर्जा माफ़ किया जा रहा। राहुल जी ने यहाँ पे पूरी तरह से जो है कुर्सी पर पकड़ बनाने के लिए ही ये वादे किए जा रहे हैं और किसानों के लिए ये जो वादे हैं वो बड़े ही सक्सेसफुल होने वाले हैं और राहुल जी के लिए भी होने वाले हैं, क्योंकि राहुल जी क्या कर रहे हैं कि हम चाहते हैं कि हम प्रधानमंत्री बने और राहुल गांधी चाहते हैं कि हमारी पार्टी है वह लोकसभा चुनाव जीत जाए। तो इसीलिए दोस्तों लोकसभा चुनाव में पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनाने के लिए ही कांग्रेस जो है ऐसे प्रयास कर रही है कि ग्रामीण क्षेत्रों को कैसे भी करके लुभाया जाए और ग्रामीण क्षेत्रों में अधिकतर जो है वो किसान ही रहते हैं, जिस कारण किसानों को अधिक से बड़ा बड़ा फ़ायदा दिया जाए ताकि बड़े बड़े फ़ायदे से जो ज़्यादातर हैं वोटर हमारे हक में आए। तो यहाँ पर बड़े बड़े वायदे दिए जाएंगे और किसान कर्ज माफ़ी की जाएगी, साथ ही ऐसी योजनाएं चलाई जाएगी जो कि किसानों के लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। वो कौन सी है योजना अन किसान कर्ज माफ़ी की वर्तमान की अपडेट क्या है वो भी देखते हैं। राहुल गांधी जी के बड़े बड़े बयान क्या आ रहे हैं, इसमें आप कैसे हिस्सा लेंगे वो देखते हैं अभी की अपडेट। तो दोस्तों मोदी जी को यहाँ पर निशाना साधते हैं, मोदी जी को कटघरे में खड़ा करते नजर आ रहे हैं राहुल गांधी। एक बार फिर से मोदी जी को घेर लिया उन्होंने और कहा कि प्रधानमंत्री मोदी पंद्रह लोगों के साढ़े लाख साढ़े तीन लाख करोड़ माफ़ कर सकते हैं और किसानों का कर्जा क्यों नहीं माफ़ करते। तो ये राहुल गांधी की तरफ से देखने को मिला यहाँ पे बहुत ही बड़ा बयान ऐलान। राहुल जी ने यहाँ पे अपने ऐलान में कहा कि और उन्होंने एक जयपुर में विशाल रैली आयोजन की थी किसानों के लिए, जिसमें किसान भारी संख्या में आए थे। बड़ी तादाद में किसान उपस्थित रहे और किसानों को संबोधित करते हुए देश के किसानों का कर्जा माफ करने की जो है वो मोदी को यहाँ पे गुहार लगाई और मोदी जी को कहा कि हम आपको तब तक नहीं सोने देंगे तब तक जब तक आप जो है वो किसानों का कर्जा माफ नहीं करेंगे। इसके तहत जो है वो किसानों का यहाँ पे बड़ी तरह बड़ी यहाँ पे भीड़ उपस्थित रही, बड़ी तादाद में किसान थे। किसानों ने यहाँ पे संबोधित किसानों को संबोधित किया और किसान काफ़ी खुश भी नजर आए क्योंकि किसानों के हक की बात चल रही थी। मुख्यमंत्री गहलोत ने भी यहाँ पर जो है किसानों के लिए महत्वपूर्ण योजनाएँ के पर घोषणा कर दी कि कई ऐसी घोषणा है जिस पर विचार कर रहा है। हमारा जो कमेटी है, यानी कि एक कमेटी बनाई गई है गहलोत द्वारा अपने ही राज्य राजस्थान में, जिसके तहत जो है वो यहाँ पे कर रहे हैं हम कि प्रोग्रेस कर रहे हैं कि कैसे किसानों का कर्जा माफ किया, कैसी कैसी योजना है जिसका फ़ायदा दिया जाए। तो देखो मैं बात बता दूँ तो अशोक गहलोत जो है वो भी कांग्रेस पार्टी के नेता हैं, वरिष्ठ नेता। इसके कारण कांग्रेस जो है क्या कर रही है कि बड़े बड़े दाव खेल रही है और कांग्रेस के जो भी वरिष्ठ नेता हैं जहाँ जहाँ उनका राज चल रहा है तो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अशोक गहलोत ने भी गुहार लगाई है। यहाँ पे उन्होंने भी कहा कि हम मोदी जी को नहीं सोने देंगे जब तक वो हमारा जो है किसानों का जो है कर्जा माफ़ नहीं करेंगे और हमारा हमने हमारे राज्यों में कर दिया है किसान कर्ज माफ़, तो आप अपने राज्यों में करें किसानों का कर्जा माफ़, यानी कि पूरे देश के किसानों का जो है वो कर्जा माफ़ किया जाए। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में अपनी सत्ता बनाई और इसी सत्ता को अब बरकरार रखना चाहते हैं। इसी सत्ता को अब लोकसभा चुनाव के लिए भी आगे तैयार कर रहे हैं कि ये लोकसभा चुनाव जो है अपना ही गढ़ बना ले और यहाँ पर जीते जैसे ही वहाँ पर भी जीते, यानी कि लोकसभा चुनाव में अपना गढ़ बनाए। तो इसी को लेकर किसानों का कर्जा माफ करने को लेकर बड़ी बड़ी बातें कही। उन्होंने कहा कि हमने तो देखिए दस दिनों के भीतर कहा था, वादा किया था कि हम कर्जा माफ़ कर देंगे, लेकिन हमने तो दो दिनों के भीतर ही जो है वो कर्जा माफ़ करवा दिया। ये हमारी बहुत ही बड़ी यानी सफलता कह सकते हो आप, क्योंकि हम तो पहले ही कर देते हैं काम। यहाँ पे मोदी जी ने कहा, मोदी जी साढ़े चार साल से बैठे हैं इस राजगद्दी पर, लेकिन कुछ नहीं कर रहे। लोकसभा चुनाव में कब से पीएम हैं लेकिन कुछ नहीं कर रहे, कुछ नहीं, अभी तक उन्होंने जो भी कर्जा है वो माफ़ नहीं किया किसी भी किसानों का। उन तीनों राज्यों की जनता ने जो संदेश दिया उसकी गूंज आज पूरे देश में। उन्होंने ये भी बात की। प्रधानमंत्री मोदी जी जब तक पूरे देश के किसानों का कर्जा माफ कर हमारे किसान भाइयों को उनका हक नहीं देते तब तक हम उनको चैन से नहीं सोने देंगे। और फिर भी केंद्र सरकार ने कर्जा माफ नहीं किया तो वर्ष 2019 में आने वाली हमारी केंद्र सरकार देश के किसानों का कर्जा माफ कर देगी। तो यहाँ पे डंके की चोट पे जाके ऐलान किया है कि हमने, यदि आप हमें वोट देते हैं तो हम आपका कर्जा माफ़ करेंगे। ये बड़ी बातें निकल के आई हैं कर्जे माफ़ को लेकर। और यहाँ पर बात करूँ तो लोकसभा चुनाव इसी का कह सकते हो, बड़ा बड़ा यहाँ पे मोटा मोटा है जो।
लेकिन मोदी जी पर यहाँ पे कहीं कहीं बातें उठ रही है, ये ये बातें मोदी जी भी यहाँ पे कड़ा यहाँ पे राहुल जी को यहाँ पे जवाब देते नजर आ रहे हैं। मोदी जी ने कह दिया कि हम किसानों का कर्जा माफ तो कर देंगे, लेकिन आप स्थिति ऐसी बनाते ही क्यों कर्ज कि कर्जा आपको लेना पड़े, आप ऐसी करते ही क्यों हो कि कर्जा आप लें, ऋण ले आप और फिर आत्महत्या भी आपको करनी पड़े। तो ऐसा करो ही मत, स्थिति ऐसी बनाओ ही मत। हम तो ये चाहते हैं कि किसान आत्मनिर्भर बने, आत्म सशक्त बने, तो ऐसी स्थिति बनाओ ताकि कर्जा न ले। तो यहाँ पे मोदी जी ने भी कड़ा जवाब दिया है यहाँ पे किसानों के यहाँ पे राहुल जी को, और यहाँ पे अच्छी अच्छी बातें मोदी जी ने कह डाली हम। और राहुल जी कह रहे हैं कि यहाँ पर राहुल जी ने कह दिया है कि गांधी ने जयपुर के विद्याधर स्टेडियम में कहा कि प्रदेश के कोने कोने से बड़ी संख्या में जो है किसान आए थे और उन्होंने संबोधित किया। और उन्होंने इसी मौके पर कांग्रेस को जनादेश देने के लिए राजस्थान की जनता खासकर किसान, युवाओं, आमजनों, माताओं और बहनों को खुले दिल से आभार भी व्यक्त कर दिया। इस अवसर पर जो है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी बड़ी बड़ी घोषणाएँ कर दी। बिजली बिल माफ को लेकर बड़ बड़ी बड़ी घोषणाएँ किसानों के लिए की है। पंद्रह लोगों के साढ़े तीन लाख करोड़ जो है माफ़ कर सकते हैं, किसानों का कर्जा क्यों नहीं माफ, ये बड़ा सवाल रहा राहुल गांधी की एक रैली में। राहुल गांधी जी ने कह डाला कि जब मोदी देश के पंद्रह लोगों का साढ़े तीन लाख करोड़ कर्जा माफ़ कर सकते हैं, रुपये माफ़ कर सकते हैं, तो हमारे किसानों का जो है वो कर्जा जो मर रहा है, किसान मर जाए, उसका आप जो है वो साढ़े चार साल में एक भी रुपया माफ़ नहीं करते, कर्जा माफ़ नहीं करते, क्यों करते नहीं हो? उन्होंने कहा कि कर्ज माफी किसानों को खुशहाल बनाने के लिए हमारा एक संपल संकल्प का पहला कदम है, यानी कि हमारे संकल्प, हमारे जो वायदा है उसका पहला कदम जो है वो किसानों का कर्जा माफ है। हम आपका जो है वो यहाँ पर सबसे पहले मानते हैं, हम अन्नदाता को यहाँ पर जो है वोट बैंक नहीं मानते। ये भी बड़ी बड़ी बातें निकल के आई हैं कि हम वोट बैंक नहीं मानते, बल्कि अन्नदाता को हम अंधा किसान को अन्नदाता मानते हैं। हम देश के किसान भाइयों को सशक्त बनाने के लिए नई हरित क्रांति लाएँगे और mega fruit कांड park, food processing unit, cold chain के विकास तथा आधुनिक तकनीक के माध्यम से किसानों का जीवन स्तर उठाएँगे, यानी कि जो आत्मनिर्भर बनाने की प्रवृत्ति अपनाएँगे। तो देखिए आत्म सशक्त बनाने की बात चली है यहाँ पर भी, और उन्होंने कहा दिया कि हमारा मानना है कि किसान देश के लिए महत्वपूर्ण असेट है। केंद्र में हमारी सरकार बनने पर देश का किसान बैकफुट पर नहीं फ्रंट फुट पर खेलना चाहिए और देश की प्रगति में बराबर का भागीदार बनना चाहिए। तो देखिए कहीं कहीं क्रिकेट के जो शब्द आते हैं वो भी इस्तेमाल कर लिए, लेकिन ये इस्तेमाल इसलिए किए हैं कि किसान जो है वो आत्मनिर्भर की प्रवृत्ति अपनाए, ना कि आत्महत्या की प्रवृत्ति अपनाए। तो ये बड़ी बड़ी बातें निकली। जनता को जवाब देने से बचकर भाग रहे मोदी जी। तो देखिए मोदी जी ने मोदी जी को राफेल मुद्दे पर भी घेर लिया, तो उन्होंने कुछ ऐसी बातें और भी कह डाली। और देखिए ये कहा एक और बात कि हमारी सरकार के दरवाजे जनता के लिए हमेशा खुले रहेंगे। आप भले ही हमारी जनता, आपकी जनता कब भी आए, हम आपके लिए दरवाजे हम हर वक्त ओपन ही रखेंगे, खुले ही रखेंगे।
और न मुख्यमंत्री बंद रखेगा न मंत्री बंद रखेगा, और आपका कोई मालिक नहीं, बल्कि आप तो खुद असली आपकी मालिक हैं, यानी कि आप ही इस राज्य के मालिक हैं, जनता ही इस देश की मालिक है, इस राज्य की मालिक है। और उन्होंने कहा कि मैं विश्वास दिलाता हूं कि हमारे मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, मंत्री सभी के दरवाजे जनता के लिए हमेशा खुले ही रहेंगे। पाँच साल तक नहीं बढ़ेगी कृषि बिजली की दरें, किसान आयोग का पुनर्गठन होगा। तो यहाँ पर ये जो है अशोक गहलोत जी की तरफ से घोषणाएं देखने को मिली। और देखिए यहाँ पे एक और बात आई, खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों के लिए किसानों को नहीं कराना होगा भू रूपांतरण। तो गहलोत जी की तरफ से ये भी एक बड़ी योजना के रूप में शामिल हो गई है, ये काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों यहाँ पर एक और बड़ा बयान है जो कि गहलोत द्वारा किया गया है, लेकिन ये गहलोत द्वारा किया गया अभी का है, लेकिन फिलहाल मैं बता दूँ तो ये अभी की अपडेट के मुताबिक ये आगे भी होगा और ये पूरे देश के किसानों का होगा। और ये कब होगा, जब राहुल जी की सरकार बनेगी। तो देखिए एक और बड़ा बयान आया कि जून तक एक लाख कृषि कनेक्शन हम दे देंगे। ये मुख्यमंत्री जी का बहुत ही बड़ा है जो कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किया है। और उन्होंने कहा कि हम जो है आगामी जून तक एक लाख किसानों को लंबित कृषि कनेक्शन जारी कर देंगे। और उन्होंने कुछ और भी ऐसे ऐसे बड़े बड़े वायदे कर डाले हैं किसानों को लेकर। और देखिए एक और यहाँ पे आया है कि पिछली सरकार द्वारा बंद किए गए पांच प्रोजेक्ट को फिर मिलेगी गति, यानी कि जो पिछली सरकार आई थी जिन, जिन्होंने कांग्रेस के ही यहाँ पे प्रोजेक्ट चल रहे थे उनको बंद कर दिया गया, वह फिर से एक बार चालू कर देंगे। और देखिए और बड़ी बड़ी यहाँ पे न्यूज़ें आपको देखने को मिल गई है। प्रदेश सरकार के फैसलों से हर वर्ग में जागी उम्मीद, उप मुख्यमंत्री द्वारा ये लिया गया फैसला। तो दोस्तों यहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हो कि जो किसान है उसके लिए एक बार फिर से प्रदेश सरकार के फैसले लेने से जो है जग चुकी है उम्मीद। और यह बिल्कुल किसान के लिए नहीं कह सकते, क्योंकि हमने जो है सभी को ऐसा ऐसा अच्छा अच्छा योजना दिया है जिससे किसान, नौजवान, कर्मचारी, छोटे कारोबारी, भले कोई हो, तमाम वर्गों को हमारे फैसले से काफ़ी अच्छी उम्मीद मिली है, काफ़ी अच्छी उम्मीद जग चुकी है और ये उम्मीद हम आगे भी देंगे। और देखिए इन्होंने एक और कहा कि हमारी सरकार प्रदेश में मनरेगा के काम दोगुनी ताकत से शुरू करने वाली है ताकि गाँव के लोगों को हमारे जो है रोजगार मिल सके, यानी कि गांव के रोजगार हैं, गांव में जो बेरोजगार बैठे हैं, युवा बैठे हैं, उनको रोजगार हम देंगे। रैली को कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी श्री अविनाश पांडे ने भी संबोधित कर डाला और उन्होंने भी कुछ ऐसी ऐसी योजनाओं के बारे में बताया और कहा कि हम भी यहाँ पर आपके लिए हर वक्त जो है दरवाजे खुले रखेंगे, आपके लिए ही, आपके वक्त से ही हम तो जीते हैं। तो यहाँ पे ये ये बातें निकल के आई हैं और कांग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी जी ने ये बहुत ही अच्छी अच्छी बातें कर डाली हैं किसान कर्ज माफ़ी रैली को कि हम जो है आपका सारा का सारा कर्जा जो है वो माफ़ कर देंगे। हमारी टीम जुटी हुई है आपके लिए विकल्प तलाशने को कि कैसी कैसी योजनाएं आपके लिए निकालनी है ताकि आपको कर्जा जो है स्थिति, कर्जे की स्थिति आपकी सुधरे और आप कर्ज ना लें।
ऐसी स्थिति आपके लिए बनाना चाहते हैं, आपके लिए विकल्प तलाशे जा रहे हैं। तो ये बड़े बड़े वायदे निकल के आए हैं यहाँ पे राहुल गांधी जी की तरफ से अपनी ही सभा को संबोधित करते हुए, और ये जो है वो बड़े बड़े वायदे काफ़ी सक्सेसफुल हो जाएंगे। राहुल गांधी जी ने अपने यहाँ पर भाषण में बहुत ही अच्छे अच्छे यहाँ पे वाक्य बोल डाले हैं। तो दोस्तों ये सारी की सारी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो करना है लाइक एंड वीडियो करना है अधिक से अधिक शेयर भी। तो दोस्तों वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों अभी तक नहीं किया है हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब तो कर देना है सब्सक्राइब एंड दबा देना है बेल आइकन को भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए किसान कर्ज माफी से रिलेटेड एंड संबंधित। तो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। एंड जाते जाते बोलिए वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।